प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। आज आपसे रूबरू हो रहे हैं कक्षा 10 अध्याय 8 जल संसाधन। इस अध्याय में हम भूगोल के अंतर्गत पढ़ रहे हैं और आज चर्चा का विषय रहेगा जल संसाधन। बड़ा महत्वपूर्ण विषय है, गौर से सुनिएगा। और इस पाठ को पूरा करने के लिए हम दो भागों में वीडियो को तैयार करेंगे। तो पहले भाग में आपको महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलेंगी। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं जल संसाधन। आपको मैं जानकारी दे दूँ, संसाधन प्रकृति के द्वारा मानव को उपहार स्वरूप प्रदान किए गए हैं, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। और पृथ्वी पर जीवन की संभाव्यता को परिपूर्ण करने में जल संसाधन की अपनी ही उपयोगिता है। जल बिना जीवन संभव नहीं है। तो आप ये देख रहे हैं, आपके पाठ्य पुस्तक में लिखा है, जल प्रकृति के अनुपम then है, जो कि पृथ्वी पर समस्त मानवीय क्रियाओं का आधार प्रदान करता है। मतलब जो भी क्रियाकलाप पृथ्वी पर हो रहे हैं वो सभी कुछ जल के बिना पूरे नहीं हो सकते हैं। आप इससे भलीभांति वाकिफ हैं। जल किसी देश की सामाजिक आर्थिक विकास के लिए एक प्राथमिक आवश्यकता भी है। और प्यारे बच्चों, आपको याद होगा, आपने इतिहास में पढ़ा होगा कि प्राचीन काल से विभिन्न नदी घाटी सभ्यताओं का विकास हुआ है। सिंधु घाटी सभ्यता, मोहनजोदड़ो घाटी, हड़प्पा, इन घाटियों का दजला फरात, इन घाटियों का जब हम जिक्र करते हैं तो सबसे पहले ये कहीं ना कहीं सभ्यताएँ नदी के किनारे ही इनका विकास हुआ है। तो यानी कि जीवन को एक धारा में पिरोने में नदी की अपनी ही महती आवश्यकता है, जिसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। अगले पैराग्राफ में अगर हम देखें तो एक अच्छा प्रश्न तैयार हो सकता है यहाँ पर कि पृथ्वी के धरातल पर कितना प्रतिशत जल विद्यमान है। प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हैं कि पृथ्वी का तीन चौथाई भाग, यानी कि आप कह सकते हैं इकहत्तर प्रतिशत भाग जल से व्याप्त है, आवृत है, और उनतीस प्रतिशत भाग स्थल के रूप में है। इसी में अगर अपन देखें तो सत्तानवे प्रतिशत जो भाग है वह कहाँ उपलब्ध है? वह पर्याप्त मात्रा में महासागरों में उपलब्ध है।
यहाँ एक गौर करने की बात है कि वह जल खारे पानी के रूप में है, यानी कि अगर 100 इकाई मान के चले सत्तानवे प्रतिशत जल अगर महासागरों में है, यानी कि तीन प्रतिशत शेष मीठा जल है, जिसका हम विभिन्न रूपों में प्रयोग में लेते हैं। तो अगर एक उदाहरण स्वरूप आप लें, जैसा कि आपके पाठ्य पुस्तक में आरेख 8.1 पर अगर आप नज़र दौड़ाएँगे तो आपको जानकारी मिलेगी पृथ्वी पर जल भंडारों की, जहाँ पर आप देख पा रहे हैं सत इकहत्तर प्रतिशत जो जल भाग है उसको देख पा रहे हैं और उनतीस प्रतिशत स्थलीय भाग है। इसी में से सत्तानवे प्रतिशत भाग आप नीले रंग में देख रहे हैं जो महासागरों में है, सलाइन वाटर के रूप में है, और बाकी का शेष तीन प्रतिशत जल जो फ्रेश वाटर के रूप में उपलब्ध है। अब इसी आंकड़ों को समझने के लिए हम ये कल्पना करते हैं कि ये जो शेष तीस प्रतिशत, तीन प्रतिशत है, इसको एक इकाई के रूप में माने और इसको एक सौ प्रतिशत हम सौ इकाई अगर मानते हैं तो इसमें से 69 परसेंट जो भाग है, अब आप आरेख 8.2 पर नज़र रख सकते हैं, जहाँ उपयोग योग्य जल की स्थिति को इंगित किया गया है, प्रदर्शित किया गया है, बताया गया है। अगर आप इसमें देखें तो आपको ये जानकारी मिलेगी कि जो तीन प्रतिशत है वो जिसको हमने सौ इकाई के रूप में माना है, उसमें से 69 परसेंट जो भाग है वो हिम के रूप में है, यानी कि ग्लेशियर्स के रूप में हिम टोपियों पर है, हिमनदों पर है। मैंने आपको जानकारी दी थी विभिन्न बारहमासी नदियां जैसे गंगा, ब्रह्मपुत्र, सिंधु, इन नदियों का उद्गम स्थल किसी न किसी हिमनद से है। गंगा गंगोत्री से है, ब्रह्मपुत्र चैमुनलोंग ग्लेशियर से है, मानसरोवर लेक से निकलती है, सिंधु नदी भी है। सिंधु, ब्रह्मपुत्र और सतलज नदी तीनों का उद्गम स्थल एक ही जगह से है, कैलाश पर्वत श्रृंखला से। सो यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसी में से जो तीस प्रतिशत भाग है, अगर हम 69 परसेंट भाग को हिमटोपियों में माने, तीस प्रतिशत भाग किसके रूप में है, भूमिगत जल के रूप में पाया जाता है, तो आपके पास शेष कितना रहा, एक प्रतिशत। तो ये जो एक प्रतिशत जल है ये मानव पेयजल के रूप में, कृषि के रूप में, सिंचाई के रूप में व विभिन्न प्रकार के आर्थिक क्रियाओं के रूप में मानव के उपयोग में आता है। अब आप ये सोचिए कि आपके सिर्फ, आपके पास सिर्फ एक प्रतिशत जल है जो आप, जिससे आप अपनी जीवन यापन की विभिन्न गतिविधियों को संपन्न करते हैं।
आगे चलते हैं। भारत सरकार ने जल प्रबंधन के लिए एक संसाधन मंत्रालय की स्थापना कर रखी है, जो जल संसाधन मंत्रालय के रूप में जाना जाता है। इसके कुछ आंकड़े दिए गए हैं जो पार्ट पेज नंबर 106 पे आप देख रहे हैं, तीसरे पैराग्राफ में मुहैया करवाए गए हैं। अगर आप देखें तो कुल उपयोग योग्य जल की उपलब्धता 1869 बिलियन क्यूबिक मीटर है। क्यूबिक जल को मापने की इकाई होती है, बिलियन में है ये। इसमें से केवल 11-23 बिलियन क्यूबिक मीटर जल ही उपयोग में लिया जा रहा है। इस मानव उपयोगी जल में से 690 बिलियन क्यूबिक मीटर सतही जल है और 423 बिलियन क्यूबिक मीटर भूजल का उपयोग है। सन 2000 में भारत में जल की कुल आवश्यकता 634 बिलियन क्यूबिक मीटर प्रतिवर्ष थी तथा सन 2025 में यह मांग बढ़कर 1023 बिलियन क्यूबिक मीटर हो जाएगी। तो खास बात यहाँ देखने की यह है, इन आंकड़ों को हमें इतना याद नहीं करना है, इन आंकड़ों से क्या विश्लेषण निकलता है उस पर हमें ध्यान देना है। विश्लेषण ये निकलता है कि उपलब्ध जल संसाधन मानव की तीव्र जनसंख्या के अनुपात में कम है, क्योंकि एक अनुमान, पूर्व अनुमान लगाया कि, कि 2025 में यह मांग बढ़कर 1023 बिलियन क्यूबिक मीटर हो जाएगी। तो आता है प्यारे बच्चों, ये गौर करने का विषय है कि तीव्र जनसंख्या वृद्धि और खासकर वैश्विक उष्णता से जल संसाधनों पर पड़ने वाले दबाव के कारण जल का समुचित प्रबंधन और संरक्षण करने की एक महती आवश्यकता है। ये बहुत ज़रूरी है कि जिस तरीके से जनसंख्या बहुत तीव्र गति से बढ़ रही है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, अंधाधुंध दोहन हो रहा है, पेड़ों की कटाई चल रही है। आप जानते हैं पेड़ किस तरीके से वर्षा को निमंत्रण देते हैं। पेड़ लगाओ वर्षा बुलाओ, कितने ही नारे हैं, पर वास्तविकता आप सभी को पता है किस तरीके से तीव्र गति से जनसंख्या बढ़ती जा रही है और जल का अबुद्धिमत्तापूर्ण रूप से निरंतर दोहन किया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं अब आवश्यकता पड़ती है जल के प्रबंधन की। तो अगले पैराग्राफ में हम आपको जानकारी दे रहे हैं जल प्रबंधन के रूप में। जल का प्रबंधन यानी कि वाटर का मैनेजमेंट कैसे किया जाए, बहुत ज़रूरी है। जब कहीं कुप्रबंधन होता है तो उसको प्रबंधित करने का जिम्मा लिया जाता है और उसके लिए आपको पता है भारत सरकार ने जल संसाधन मंत्रालय का गठन किया और खास बात यह है कि जैसे ही भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ, विभिन्न आवश्यकताओं में परम आवश्यकता के रूप में जल संसाधन को भी रखा गया और प्रथम पंचवर्षीय योजना के साथ साथ ही कहीं हमारे प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की एक दूरदृष्टि सोच के मद्देनजर ये कदम उठाया गया कि हमें बहुउद्देशीय परियोजनाओं की तरफ कदम बढ़ाना चाहिए और उसी के रूप में विभिन्न बहुउद्देशीय परियोजनाओं के बारे में इस पाठ में उनका विश्लेषण, विवेचन किया गया है, जिसको हम बारी-बारी से अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आप इस पैराग्राफ में जल प्रबंधन में पढ़ेंगे, इसका विश्लेषण मैं आपको बता देता हूं कि एक और मानव जनसंख्या बढ़ते आकार, आधुनिक जीवन शैली तथा जल के अवैज्ञानिक उपयोग से जल संसाधन पर दबाव बढ़ता जा रहा है। दूसरी तरफ वर्षा जल का अधिकांश भाग नदियों के माध्यम से धरातलीय प्रवाह द्वारा बिना उपयोग में लाए हुए समुद्रों में व्यर्थ ही चला जाता है। इस दशा में जल की आपूर्ति को सुनिश्चित करने के लिए जल प्रबंधन की तकनीकों को अपनाना समय की प्रबल मांग है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ खास बात ये लिखी गई है, सबसे बड़ी समस्या जल प्रबंधन कारण क्या है? जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ रही है और जल के बिना जीवन संभव नहीं है। अवैज्ञानिक प्रयोग किया जा रहा है और उसके ऊपर निरंतर दबाव पड़ता जा रहा है जल संसाधन पे। और आप ये देख रहे हैं कि वर्षा का जल किस तरीके से आता है आपके नज़रों के सामने, वो कुछ ही मिनटों और घंटों के अंदर न जाने कहाँ गायब हो जाता है। वो व्यर्थ ही दूर समुद्रों में चला जाता है। तो क्यों ना उसका इस जीवन को परिपूर्ण बनाने में इस जल का प्रबंधन किया जाए, तो कुछ तकनीकों का इस्तेमाल किया जाए। इस दिशा में वर्षा जल को प्रतिबंधित करना पहली आवश्यकता है। प्रबंधित करना, उसका मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है कि जो रेन वाटर है उसको कैसे बचाया जाए। क्योंकि वास्तविक रूप से मैं आपको बता दूं, जो 30% हम भूमिगत जल देख रहे हैं, वो भूमिगत जल आता कहाँ से है? उसका मुख्य स्रोत ही वर्षा है। और भारत के संदर्भ में आप सभी जानते हैं, भारत एक मानसूनी जलवायु प्रदेश में अंतर्गत आता है। यह मानसूनी प्रकार की वर्षा होती है और मानसून के परिभाषा आपने पढ़ी है।
छः महीने से जो हवाएँ निरंतर अपनी दिशाओं को परिवर्तित कर लेती हैं। छः महीने भारत के संदर्भ में अगर आपको मैं जानकारी दूँ तो दक्षिणी पश्चिमी मानसून का महत्वीय योगदान है। ग्रीष्मकाल में 90 प्रतिशत वर्षा दक्षिणी पश्चिमी मानसून से ही हमें साउथ वेस्ट मानसून से प्राप्त होती है और शीतकाल में लौटते हुए मानसून से 10 प्रतिशत वर्षा प्राप्त होती है। तो ये जो 90 प्रतिशत वर्षा हमें प्राप्त होती है दक्षिणी पश्चिमी मानसून से, तो उस समय इसका और खासकर एक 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 चीज़ और ज़रूरी है कि मानसून के संदर्भ में कहा गया है, विद्वज्जनों ने भी ये कहा है कि भारतीय मानसून एक जुए के सं, के जैसा ही है, क्योंकि इसके साथ अनिश्चितता और अनियमितता बड़े ये कारण इसके साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि अनसर्टेनिटी एंड इरेटिक रेनफॉल है यहाँ पर। कोई कह नहीं सकता कि इस बार बहुत अच्छी वर्षा हो जाएगी। हालाँकि अभी वैज्ञानिक दृष्टिकोण से पूर्वानुमान किए जाते हैं और अब दूर संवेदी उपग्रहों के माध्यम से उनकी सत्यता भी निकट आ रही है और सही पूर्वानुमान होते हैं। तो बात करें यहाँ पर इसी दिशा में आज़ादी के बाद विभिन्न पंचवर्षीय योजना, जैसा कि मैंने पंचवर्षीय योजनाओं का अभी जिक्र किया था आप लोगों से कि इनकी सबसे बहुत ज़रूरी बात है फाइव ईयर प्लानिंग के अंतर्गत बहुउद्देशीय जल परियोजनाओं का आरंभ किया गया। और जैसा कि बच्चों इसमें आप देख रहे हैं इसका नाम है बहुउद्देशीय, मतलब कई उद्देश्यों को पूर्ण करने के लिए इन योजनाओं को तैयार किया गया। तो वो क्या उद्देश्य हैं, आपसे सवाल यही पूछा जाता है कि बहुउद्देशीय परियोजनाओं को परिभाषित कीजिए, जिसकी शुरुआत पंचवर्षीय योजनाओं से की गई। और आप इसका उत्तर लिख सकते हैं कि विभिन्न उद्देश्यों को पूर्ति करती है ये। भारत में इन परियोजनाओं में बाढ़ व सूखे की समस्या के बचाव होने के लिए, जल विद्युत उत्पादन के लिए, सिंचाई व पेयजल की आपूर्ति के लिए, मछली पालन, मत्स्य पालन लिख सकते हैं आप, पर्यटन विकास के साथ, खासकर पर्यावरण संरक्षण में महत्वपूर्ण योगदान और विशेष रूप से जल विद्युत उत्पादन में भी इसका महत्वपूर्ण योगदान है। तो आप समझ गए होंगे कि जल परियोजना जो बहुउद्देशीय परियोजनाओं को किस तरीके से आपको परिभाषित करना है, किन विभिन्न उद्देश्यों को लेकर इसको गढ़ा गया, रचित किया गया, पंचवर्षीय योजनाओं में इसका प्रमुख स्थान रहा। अगले पेज की तरफ चलते हैं। 107 पेज पे जब आप नज़र दौड़ाएंगे तो एक चित्र आपके सामने है, चित्र 8.1। ये चित्र में भली भांति आपको चित्रात्मक रूप से प्रदर्शित किया गया है, बताया गया है।
ये सवाल बहुत बार पूछा गया है, आप इसको अच्छे से तैयार करेंगे। बहुउद्देशीय परियोजना में से एक अधिक उद्देश्य की पूर्ति का लक्ष्य रखा जाता है। बहुउद्देश्य, जैसा कि नाम आप जानते हैं, कई उद्देश्यों की पूर्ति हो रही है। क्या क्या है? सिंचाई हेतु जल की आपूर्ति, जल विद्युत उत्पादन, बाढ़ नियंत्रण में सूखा। आपने देखा है, आपने कई बार अखबारों में पढ़ा है, जब वर्षा काल चल रहा होता है उस समय राजस्थान सूखे से जूझ रहा होता है, तो उसी समय असम और बिहार बाढ़ से ग्रस्त होते हैं। तो ये एक अन्यास ही किस तरीके का अविभाजन आपको देखने को मिलता है कि वर्षा कहीं सूखे से जूझ रहा है भारत, कहीं बाढ़ग्रस्त है। तो इन सभी चीज़ों को मद्देनज़र ध्यान में रखते हुए बहुउद्देशीय परियोजनाएँ कहीं ना कहीं ये जो समस्याओं से निराकरण करने में हमारी मदद करती हैं। बाकी जल का औद्योगिक उपयोग किया जाता है, पेयजल आपूर्ति है, मत्स्य पालन, मछली पालन है, जड़ क्रीड़ा व पर्यटन है। ये इसके मुख्य उद्देश्य आप देख सकते हैं। ये विभिन्न प्रकार के बांध आपको प्रदर्शित किए गए हैं। बहुउद्देशीय जल परियोजनाओं में देश के प्रथम प्रधानमंत्री नेहरू जी ने, यह अच्छा प्रश्न बनता है कि वो कौन से प्रधानमंत्री थे जिन्होंने इनके लिए एक विशेष शब्द काम में लिया है, आधुनिक भारत के मंदिर। कई प्रतियोगिता परीक्षाओं परीक्षाओं में भी इस पे सवाल पूछा जाता है, आधुनिक भारत के मंदिर, क्योंकि जब ये उद्घाटन करने गए थे भाखड़ा नांगल परियोजना का, तो इन्होंने इस तरीके से इसको देखा था और कहा था कि ये भारत के आधुनिक मंदिर हैं। जिस तरीके से मंदिर में हम कई उद्देश्यों को पूरा करने के लिए जाते हैं, हमारी मनोकामनाओं को पूरा करने जाते हैं, तो आज भारत आधुनिकता की तरफ है और ये इतने विशाल काय हैं, क्योंकि जब ये भाखड़ा नांगल परियोजना की उद्घाटन समारोह में गए थे तो मैं आपको जानकारी दे दूँ, जो भाखड़ा नांगल परियोजना है ये विश्व की सीधी खड़ी गुरुत्व बांधों में से सबसे ऊंचा बड़ा बांध है, जिसकी ऊंचाई 226 मीटर है, जो एक रिकॉर्ड है। आप इसे याद रखेंगे। तो इसलिए इन्होंने क्या कहा था, आधुनिक भारत के मंदिर हैं ये। किन्होंने कहा था? प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। विभिन्न परियोजनाएं जो बहुउद्देशीय परियोजनाएं हैं, ये केंद्र सरकार के अंतर्गत और राज्यों के अंतर्गत और कई राज्यों की मिलीजुली योजनाएं होती हैं, क्योंकि जल को किसी राज्य तक सीमित बांधा नहीं जा सकता है, वह एक प्रवाहित है, उसका हम कई रूपों में इस्तेमाल ले सकते हैं। तो ये केंद्र सरकार के अंतर्गत, राज्य सरकार, कई राज्य सरकारों की मिलीजुली योजनाएं होती हैं।
उदाहरण स्वरूप जैसे आपकी पुस्तक में दिखाया गया है, केंद्र सरकार के द्वारा महत्वपूर्ण योजनाएँ जैसे भाखड़ा नांगल है, आपके कोर्स में इसको पढ़ेंगे हम, रिहंद है, दामोदर है, हीराकुंड है, कोसी टिहरी परियोजनाओं का क्रियान्वयन किया जाता है। राज्य सरकार के माध्यम से चंबल परियोजना है, जो मध्य प्रदेश और राजस्थान की मिलीजुली योजना है, नागार्जुन सागर परियोजना है, आंध्र प्रदेश की तुंगभद्रा परियोजना है, आंध्र प्रदेश व कर्नाटक की सरदार सरोवर परियोजना गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तीन राज्यों की परियोजना है। इसी तरीके से मयूर बख्शी और फरक्का परियोजना पश्चिम बंगाल, माही परियोजना गुजरात व राजस्थान, गंडक परियोजना बिहार तथा उत्तर प्रदेश, मचकुंड परियोजना आंध्र प्रदेश व उड़ीसा, ऐसी विभिन्न परियोजनाएँ, बहुउद्देशीय परियोजनाएँ भारत में संचालित है। मोटे मोटे रूप से आपको इनको याद करना है। एक मैप सीरीज का मैंने पिछली बार वीडियो डाला था, उसको भी आप देखेंगे। इन परियोजनाओं को मानचित्र में इंगित करना भी है। चार नंबर का एक सवाल इसी पे बनता है आप लोगों का, तो आप ये परियोजनाएँ और राज्यों को जरूर याद रखें। और मिलान करो का एक प्रश्न बन सकता है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न आ सकता है, जैसे तुंगभद्रा परियोजना किन राज्यों की मिलीजुली परियोजना है? आपका उत्तर आंध्र प्रदेश व कर्नाटक की है। सरदार सरोवर किसकी है? गुजरात, मध्य प्रदेश और राजस्थान, तीन राज्यों की मिलीजुली योजना है सरदार सरोवर परियोजना। आगे चलते हैं, भाखड़ा नांगल परियोजना प्रमुख बहुउद्देशीय परियोजनाओं में सर्वप्रथम योजना जिसका जिक्र कर रहे हैं हम। सबसे पहले ये शुरुआत कब होती है? 1948 में आरंभ हुई है और तिरसठ में पूर्ण हुई। और ये सबसे देश की महत्वपूर्ण बड़ी परियोजनाओं में आपको याद रखना है कौन सी नदी पर बनाई गई है? सतलज नदी पर। सतलज नदी कहाँ से? हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर के निकट स्थित है। मैं आपको यहाँ जानकारी दे दूं, जैसे इसका नाम है भाखड़ा और नांगल, ये दो गांवों की परियोजना है। वहां से भाखड़ा की अवस्थिति हिमाचल प्रदेश में है और नांगल की अवस्थिति पंजाब में है। ये तीन राज्यों की संयुक्त परियोजना है, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान की संयुक्त परियोजना है, याद रखेंगे आप इसे। नदी कौन सी है? सतलज और यमुना के मध्यवर्ती भाग में सिंचाई, जल विद्युत, पेयजल आपूर्ति के द्वारा आर्थिक विकास करना इसका मुख्य उद्देश्य है। इस योजना के तहत दो बांध, एक तो पंजाब के अंबाला में बनाया गया पहला बांध भाखड़ा बांध, जो कि 518 मीटर लंबा और 226 मीटर ऊंचा है। सीमेंट तथा कंक्रीट से निर्मित विश्व के सीधे खड़े गुरुत्व बांधों में यह सबसे ऊंचा बड़ा बांध है।
दूसरा भाखड़ा बाँध से तेरह किलोमीटर नीचे नांगल नांगल स्थान पर बनाया गया, जो भाखड़ा बाँध के अतिरिक्त जल को सिंचित करने के उद्देश्य से बनाया गया। तो मैंने आपको जानकारी देखी, देखिए दो भागों में बटा हुआ है। एक भागड़ा है जो पंजाब में नहीं है, आप इसको याद रखेंगे, ये हिमाचल प्रदेश में इसकी स्थिति है बिलासपुर के पास। दूसरा नांगल है, ये पंजाब में स्थित है। इन बांधों से सिंचाई के लिए भाखड़ा नहर, सरहिंद नहर, नांगल नहर, बिस्त दोआब नहर, नरवाना नहरें निकाली गई तथा कोटला, गंगवाल तथा रूपनगर में विद्युत गृहों का निर्माण किया गया। प्यारे बच्चों, आपको ध्यान रखना है कि विद्युत गृह जल आपूर्ति से जल बांधों के वहीं बनाए जाते हैं। हाइड्रो पावर इलेक्ट्रिसिटी सेंटर कैसे करते हैं? बाँध से ऊंचाई से पानी को गिराया जाता है, नीचे टरबाइन लगे रहते हैं, गोल पंखे लगे रहते हैं। जब पानी तीव्रता से उनके ऊपर आ गिरता है तो वो टरबाइन घूमते हैं, घूमने के साथ उनके साथ जनरेटर लगा रहता है और बिजली को एक जगह बांधा नहीं जा सकता, उसको तारों के माध्यम से प्रवाहित कर दिया जाता है। ये जल विद्युत है, रिसाइकल्ड है, बहुत खासकर आप इसमें ध्यान रखेंगे जल विद्युत परियोजना में जो जल विद्युत है वो परंपरागत स्रोतों में आती है। किसमें उसकी गिनती परंपरागत स्रोतों में होती है, आप इसको याद रखेंगे। परंपरागत स्रोतों में जल विद्युत को रखा जाता है, बड़े लंबे समय से हम इसमें काम में लेते आ रहे हैं। प्रदूषण मुक्त है और पुनःचक्रित है। मानचित्र में चित्र 8.1 में भाखड़ा नांगल परियोजना के क्षेत्र बताए गए हैं, आप इसको देखेंगे, याद करेंगे। प्रमुख नदी नीले रंग में सतलज नदी को दिखाया गया है, भाखड़ा बाँध बनाया गया है, उसके बाद नांगल हाइड्रल परियोजना इसके बाद है, गंगवाल पावर हाउस है, रोपड़ हाइड्रो हाइड्रोवर्क्स है, हरिके बैराज है, जहाँ से बैराज पानी को बाँध कर आगे छोड़ा जाता है, नहरों में छोड़ा जाता है। अगली परियोजना हम देख रहे हैं दामोदर घाटी परियोजना, ये भी एक महत्वपूर्ण परियोजनाओं में आती है। सबसे पहले जानेंगे कौन से राज्यों की परियोजना है। मैं आपको बता दूँ दो राज्य हैं, पश्चिम बंगाल और झारखंड की संयुक्त परियोजना है। आपको जानकारी दे दूँ कि दामोदर घाटी परियोजना दामोदर नदी को बिहार बंगाल का शोक कहा जाता है, जैसे बिहार का शोक कोसी नदी कहलाती है। शोक इसलिए कहा जाता है क्योंकि वर्षा काल में असामयिक बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो जाती है और जो जन जन धन माल की हानि होती है, इसलिए इसे शोक के रूप में माना जाता है। बंगाल का शोक दामोदर नदी। इसका उद्गम स्थल कहाँ से होता है? छोटा नागपुर की पहाड़ियों से होता है, आप याद कर सकते हैं।
झांसी की रानी के पुत्र का नाम दामोदर था, वो बहुत छोटा था, तो आप याद कर सकते हैं छोटा नागपुर के पठार से कौन सी नदी निकलती है? दामोदर नदी के निकलती है। याद करने का एक तरीका है, आप अपने तरीके से भी इसको याद कर सकते हैं। अब इस योजना पे नजर दौड़ाते हैं। यह नदी पश्चिमी बंगाल के मार्ग से ये शुरू की गई, दामोदर नदी पर 1948 में आरंभ की गई। याद रखें 1948 में। भाखड़ा नांगल भी 1948 में शुरू की, क्योंकि विशेष रूप से आपको मैं जानकारी दे दूं कि ये पंचवर्षीय योजनाओं में शामिल कर लिया गया था और भारत की प्रमुख योजनाओं में इनको शामिल था। तो शुरुआत से ही आज़ादी के बाद इन पे कार्य होने लग गया था। अब ये देखिए, नदी पश्चिमी बंगाल के मार्ग से परिवर्तन अपरदन बाढ़ के लिए कुख्यात थी। यह नदी छोटा नागपुर के पठार के पूर्व की ओर बिहार झारखंड से 290 किलोमीटर और पश्चिम बंगाल से 240 किलोमीटर बहकर हुगली नदी में गिरती है। कितनी बहती है? बिहार में 290, बंगाल में 240 किलोमीटर और लास्ट में हुगली नदी में आकर गिरती है। हुगली जो है गंगा की प्रमुख सहायक नदियों में इसका नाम आता है। बाराकार, बोकारो और कोनार इसकी सहायक नदियां हैं। इन नदियों के द्वारा अठारह हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में बाढ़ अपरदन जिससे प्रभावित क्षेत्र है। इसके लिए भारत सरकार ने अमेरिका की, ये एक बहुत खास, खास बात है कि दामोदर घाटी परियोजना के लिए उदाहरण कहाँ से लिया गया था, जानकारी कहाँ से ली गई, आधार कहाँ से लिया गया। अमेरिकी की परियोजना है, उसका नाम है अमेरिका के टेनेसी घाटी परियोजना, अमेरिकी टेनेसी वैली परियोजना है। यहाँ से प्रारूप लिया गया और इसी के आधार पर दामोदर घाटी निगम का स्थापना की गई 1948 में। इस परियोजना का उद्देश्य क्या है? दो राज्य हैं, पश्चिम बंगाल और दूसरा क्या है, झारखंड। आर्थिक विकास करना, निवासियों के जीवन को संपन्न करना और बहुउद्देशीय परियोजनाओं का उद्देश्य आपने अभी पढ़ी पढ़ा है, उन सभी उद्देश्यों की पूर्ति करना प्रमुख है। आपको यहाँ जानकारी दे दूं कि पश्चिम बंगाल और झारखंड दोनों ही कोयला संपन्न राज्यों में आते हैं और विशेष रूप से यहाँ पर झारखंड में आपको पता है टाटा आयरन स्टील लिमिटेड का कारखाना भी है। साकची 1907 में पहला निजीकरण निजी कारखाना लगाया गया था। तो उस कारखाने के लिए कहीं ना कहीं जल विद्युत का उत्पादन, जल का उपलब्धि उपलब्ध करवाना, ये प्रमुख कार्यों में इसका योगदान है। इस योजना में बाराकार नदी पर मैथान व तिलैया बांध, कोलार नदी पर कोनार, दामोदर नदी पर पंचेत घाटी बांध। ये याद रखना है, दामोदर घाटी पे कौन सा पहाड़ी बांध है, पंचेत पहाड़ी बांध। एक दुर्गापुर बैराज का निर्माण किया गया। बोकारो, चंद्रपुर, तिलैया, मैथान, पंचेत पहाड़ी और दुर्गापुर के कई क्षेत्रों में जल विद्युत गृहों का निर्माण किया गया और विस्तृत नहरी तंत्र का विकास किया गया। तो मोटे मोटे रूप से कोई खास आपको यहाँ याद नहीं करना है। अगले पेज पे चलते हैं। आपको ध्यान रखना है किन क्षेत्रों के लिए ये योजना है, राज्य याद रखें। उद्देश्य क्या थे, एक ही उद्देश्य है बहुउद्देशीय परियोजनाओं के। कितनी लंबाई है उसे याद रखेंगे। सहायक नदियों का नाम याद रखना है और किन क्षेत्रों को इससे फायदा पहुँच रहा है उन्हें याद रखना है। अगली योजना में बढ़ते हैं, हीराकुंड परियोजना को देखते हैं। आपको जानकारी दे दूँ, हीराकुंड जो है भारत का सबसे बड़े बांधों में इसका जिक्र होता है, हीराकुंड परियोजना। और हीराकुंड बड़ा बाँध है तो नदी भी बहुत बड़ी होगी, तो उसका नदी का नाम है महानदी। महानदी यानी कि बहुत बड़ी नदी, और बड़ी नदी पर बहुत ही बड़ा बाँध बनाया गया है। आप इस तरीके से इसे याद रखेंगे। प्रायद्वीपीय भारत की महत्वपूर्ण परियोजना है। तो अब तक हमने जो पढ़ा इसमें प्रायद्वीपीय भारत की अगर महत्वपूर्ण परियोजनाओं में नाम आपसे पूछा जाए तो आपका उत्तर रहेगा हीराकुंड परियोजना। जैसा हमने बिहार का शोक पढ़ा कोसी को, बंगाल का शोक दामोदर को, उड़ीसा के शोक के रूप में प्रसिद्ध है महानदी। तो महानदी के ऊपर इसको बनाया गया। महानदी कहाँ से? छत्तीसगढ़ के बस्तर की पहाड़ियों से निकलकर उड़ीसा में बहती है। मानसून काल में नदी घाटी क्षेत्रों में बाढ़ की स्थिति पैदा करती है। शेष समय में सूखे व काल उत्पन्न हो जाता है। अब ये देखिए, जब पानी आ रहा है तो बाढ़ की स्थिति हो रही है तो कोई उपयोग नहीं है, और जब चली गया, पानी चला गया तो सूखा आ गया तो कोई उपयोग नहीं हो पा रहा है। तो सरकार ने सोचा क्यों ना एक बाँध बना दिया जाए, बहुउद्देशीय परियोजना, जो पानी को रोक लिया जाए, और जब मानसून का काल नहीं होता है उस समय पानी का सिंचाई के रूप में इस्तेमाल लिया जाए। तो इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए, और बाढ़ की स्थिति भी उत्पन्न नहीं होगी, पानी को एक जगह इकट्ठा कर लिया जाएगा, बाँध लिया जाएगा। बाँध का उद्देश्य ही क्या होता है? पानी को बांधना होता है। शेष समय में सूखे व काल की स्थिति उत्पन्न होती है। भारत सरकार ने सबलपुर से 14 किलोमीटर ऊपर की ओर हीराकुंड नामक स्थान पर इस नदी पर बाँध बनाया। कहां पर? सबलपुर से 14 किलोमीटर, याद रखेंगे। स्थान का नाम था हीराकुंड, सबलपुर से 14 किलोमीटर, ताकि ऊपर लिखित समस्याओं का निदान हो सके। निदान क्या था? वही समस्या, सूखे की समस्या, बाढ़ की समस्या, और इसके फायदे क्या है? सिंचाई है, पेयजल की आपूर्ति है, ये सारी सुनिश्चितता हो सके। खास बात देखने की है, इसे नोट कर लेंगे आप। यह विश्व की सबसे लंबी लंबा बाँध है, जिसकी लंबाई 4801 मीटर है, यानी कि मोटे मोटे रूप से देखें तो 5 किलोमीटर, 4.8 किलोमीटर लंबा बाँध है ये, और इसकी ऊंचाई 61 मीटर है। जहाँ भाखड़ा नांगल की ऊंचाई कितनी थी? 226 मीटर ऊँचा बाँध था। कुर्दुक बाँध सबसे ऊँचा है भाखड़ा नांगल, और ये सबसे लंबा बाँध है, 4.8 किलोमीटर।
इस बाँध के पीछे बनी झील में 810 करोड़ घन मीटर जल सिंचित हो सकता है। इसके अलावा टिकरापाड़ा व नराज में दो अन्य बाँध बनाए गए हैं। इस योजना को दो चरणों में पूरा किया गया, जिसमें प्रथम चरण उड़ीसा के सबलपुर ज़िले में हीराकुंड बाँध बनाकर और दाहिनी ओर और बोरखंड नहर और बाईं ओर से सेसन व सबलपुर नहर प्रणाली को विकसित किया गया। तो ये दाएँ और बाएँ को याद रखेंगे। बाईं ओर से क्या है? सेसन व सबलपुर, से से सेसन और से से सबलपुर नहरों का विकसित किया गया और दूसरे चरण में चार विद्युत दूरों का निर्माण किया गया। तो मोटे मोटे रूप से आप इसको याद रखेंगे। लंबाई चौड़ाई कितनी है? दो नहरें निकल गई, बाईं तरफ़ से क्या है, दाईं तरफ़ से, दोनों तरफ़ से याद रखेंगे इसका। एक मानचित्र और दिया गया, उसको भी ध्यान से इसको देखेंगे आप। नेक्स्ट पेज नंबर 109 पे थे हम। अब आप देख रहे हैं, हम इसके बाद बढ़ते हैं। राजस्थान में भी कुछ बहुउद्देशीय जल परियोजनाएँ हैं। एक सवाल राजस्थान की बहुउद्देशीय परियोजनाओं पर भी बनता है आप लोगों का। गत वर्ष माही बजाज परियोजना पे पूछा गया था। तो दो तीन परियोजनाएँ हैं जिनको आपको याद करना है, सवाल उन पे आता है। शुरुआत करते हैं। राजस्थान का विशेष रूप से आप देखिए पश्चिमी भाग जो है इकसठ प्रतिशत मरुस्थलीय क्षेत्र है, जहाँ 40 प्रतिशत से अधिक जनसंख्या निवास करती है। राजस्थान में अक्सर आपने सुना है राजस्थान सूखे की समस्या, अकाल की समस्या से जूझता रहता है। और राजस्थान में पूर्णतः प्रवाह होने वाली प्रमुख नदियों में आप चंबल नदी का नाम है, लूणी नदी का नाम है, माही नदी का नाम है, बनास नदी का नाम सुनते हैं आप। तो स्थानीय सरकार और पड़ोसी राज्यों ने विभिन्न योजनाओं का शुरुआत की, क्योंकि बहुउद्देशीय परियोजनाओं की शुरुआत हो चली थी। उन्हीं योजनाओं के अंतर्गत राजस्थान और राजस्थान के पड़ोसी राज्यों ने मिलजुल कर जिन योजनाओं का की शुरुआत की, उनकी यहाँ चर्चा करेंगे। शुरू करते हैं सबसे पहले चंबल घाटी परियोजना। राजस्थान ये और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। चंबल है तो चंबल नदी के ऊपर है। कब बनाएगी? उन्नीस सौ तिरपन में बनाएगी। याद रखेंगे दो राज्य, राजस्थान और मध्य प्रदेश। कैसी योजना? संयुक्त परियोजना। कौन सी नदी पर? चंबल नदी पर। कब बनाई गई? उन्नीस सौ तिरपन में बनाई गई। इस नदी के प्रवाह से भूमि, जल और बाढ़ के कारण वही समस्या है जो बहुउद्देश्यों में हमने क्या लिया था। भूमि अपरदन है, बाढ़ की समस्या है, सूखा है, आपदाओं वाली, सब इन्हीं चीजों को बचाने के लिए ही बनाई जाती है। तो ये कॉमन चीज है वो जो सब में याद रखना है आपको। नई चीज क्या याद रखनी है, किन राज्यों के लिए बनाई गई, कब बनाई गई, वो उसमें अंतर रहेगा। क्यों बनाई गई उसका उत्तर एक ही रहेगा, बहुउद्देश्य है, बाढ़ है, अपरदन है, सूखा है, जल है, ठीक है, अकाल है और जल विद्युत है। इन चीजों को याद रखेंगे आप।
प्रथम चरण में मध्य प्रदेश के मंदसौर ज़िले में गांधी सागर बाँध, इसे याद रखना है आपको। मैं से मध्य प्रदेश और मैं से मंदसौर। और क्या बनाया गया? मध्य प्रदेश के मंदसौर में कौन आए? गांधी। मध्य प्रदेश के मंदसौर में क्या बनाया गया? गांधी सागर बाँध। पहले चरण में आप याद रखेंगे गांधी सागर बाँध। भाई गांधी जी क्या हैं? भारत के राष्ट्रपिता हैं। सबसे पहले उन्हीं का ही नाम ले लेते हैं हम और उसी से शुरुआत कर देते हैं। तो याद रखेंगे चंबल घाटी परियोजना में पहली प्रथम चरण में किसको याद रखना है? गांधी सागर बाँध को। नहरी प्रणाली का निर्माण किया गया मध्य प्रदेश के मंदसौर में। द्वितीय चरण में राजस्थान का चित्तौड़गढ़ में है, तो द्वितीय चरण में राजस्थान का नंबर आया। पहले नंबर में किसका आया? मध्य प्रदेश का, मंदसौर और गांधी सागर। दूसरे नंबर पे द्वितीय चरण में राजस्थान, राजस्थान की शान कौन है भाई? चित्तौड़गढ़। चित्तौड़गढ़ का याद रखेंगे, राजस्थान का रावत भाटा। रावत भाटा तो रह से ही याद रखो राणा प्रताप सागर बाँध। भाई चित्तौड़ की शान कौन है? राणा प्रताप सागर, तो उनको याद रखेंगे। तो दूसरे चरण में राजस्थान, चित्तौड़गढ़, रावत भाटा, राणा प्रताप सागर बाँध। जल विद्युत उत्पादन और तीसरे चरण में कोटा बूंदी ज़िले की सीमा पर अब कौन है भाई? अब हम पंडित जवाहरलाल नेहरू को याद कर लेते हैं। तो तीसरे चरण में कोटा बूंदी ज़िले पे जवाहर सागर पिकअप बाँध बना है। पिकअप उठाकर पानी को आगे भेजना, पिकअप करना, पिकअप बाँध बनाए गए। एक बैराज था, रोक कर नहरों में बांट देना, बैराज। विद्युत दरों का निर्माण किया गया सन 1960 के दशक में कोटा बैराज का। अब बैराज आ गए, आगे भेजना है पानी तो कोटा बैराज बनाया गया, 60 के निर्माण किया, जिससे राजस्थान में नहरों के माध्यम से सिंचाई को क्षेत्र को बढ़ावा दिया गया। तो समझ गए, बैराज पिकअप पानी को बाँध कर आगे ले जाएगा, बैराज पानी रुके हुए पानी को नहरों की वितरिकाओं में भेज देगा, नहरों से भेजेगा बैराज। ठीक है, तो याद रखेंगे 60 के दशक में कोटा बैराज बनाया गया, जो सिंचाई के लिए नहरों की महत्वपूर्ण योगदान है। दूसरे नंबर पे हम पढ़ रहे हैं माही बजाज सागर परियोजना। विशेष रूप से आपका इसका सवाल जो बनता है वो आदिवासी क्षेत्र की प्रमुख योजनाओं में इसका नाम आता है। आदिवासी क्षेत्र की प्रमुख योजनाओं में माही बजाज योजना आता है कि आदिवासी क्षेत्रों के लिए क्या फायदा, कोई बहुउद्देशीय परियोजना है, तो आपका उत्तर होगा माही बजाज सागर है। तो ये कौन से राज्य की है? राजस्थान है, गुजरात है, इनकी संयुक्त परियोजना है। कहाँ से निकल रही है? विंध्याचल से निकलने वाली माही नवीन परियोजना के लिए उन्नीस सौ 1966 में छियासठ के अंदर दोनों राज्यों में करार हुआ। यह परियोजना डूंगरपुर बांसवाड़ा के आदिवासी के आर्थिक विकास में सिंचाई व विद्युत सुविधाओं को विकास करने हेतु प्रारंभ की गई। जिले याद रखेंगे, डूंगरपुर बांसवाड़ा आदिवासी क्षेत्र है। क्या करना था? आर्थिक विकास करना था, सिंचाई करनी थी और विद्युत सुविधाओं को मुहैया करवाना था।
बांसवाड़ा के बोरखेड़ा नामक स्थान पर माही बजाज सागर बाँध बनाया गया। इसको याद कर ले, अंडरलाइन कर ले, लिख ले। कहाँ किया गया? राजस्थान के बांसवाड़ा के बैसे बांसवाड़ा बोरखेड़ा, वहाँ पर क्या बनाया गया? माही बजाज सागर बनाया गया। गुजरात में गुजरात सरकार की लागत से एक कडाना बाँध बनाया गया। कडाना कडाना बाँध कहाँ से? गुजरात सरकार ने बनवाया। राजस्थान ने क्या बनवाया? बांसवाड़ा के बोरखेड़ा में माही बजाज सागर बनाया। नहरी प्रणाली को विकसित किया गया और उद्देश्य से मुख्य बाँध से 500 मीटर नीचे कागदी पिकअप बाँध। इस पे भी कई बार सवाल आता है, कागदी पिकअप बाँध कहाँ है? ये माही बजाज सागर पे है। 500 मीटर नीचे कागदी पिकअप, पिकअप मतलब पानी को उठा के आगे लाएगा। और इसके साथ विद्युत तंत्र विकसित किया गया, विद्युत गृहों का निर्माण किया गया। चित्र आठ पॉइंट सात में आप माही बजाज सागर परियोजना का पूरा लेखा जोखा इसमें देख सकते हैं। एक तरफ राजस्थान, एक तरफ मध्य प्रदेश है और किस तरीके से योजना पे विभिन्न बांधों को बनाया गया उनको आप संकेतकों में देख सकते हैं। तीसरे चरण में हम देख रहे हैं बीसलपुर परियोजना। आप जयपुर के निवासी हैं और सब जानते हैं कि जयपुर को पीने सिंचाई पेयजल उपलब्धता कहाँ से होती है? बीसलपुर बाँध से होती है। 1997 और अट्ठानवे में ये योजना है, सत्तानवे अट्ठानवे की ये योजना जल परियोजना है, सिंचाई और पेयजल योजना है। सिंचाई के लिए और पेयजल के लिए प्रमुख है ये। टोंक जिले का टोडा रायसिंह कस्बे में बीसलपुर नामक स्थान पर बनास नदी, बैसे बीसलपुर बैसे बनास नदी, 574 मीटर लंबा बाँध है ये और 39.5 मीटर ऊँचा बाँध है ये। इस बाँध के दाएँ और बाएँ किनारे पर दो नहरें निकाली गई। इस योजना के माध्यम से सवाई माधोपुर जिले में सिंचाई, जयपुर शहर अजमेर जिले में केकड़ी, सरवाड़, ब्यावर के रास्ते आने वाले गांवों में पेयजल आपूर्ति, टोंक जिले में दो सौ छप्पन गांवों में सिंचाई हेतु जल उपलब्ध करवाया गया। तो छोटी मगर बड़ी मोटी योजना है, याद रखेंगे। बीसलपुर ने सत्तानवे अट्ठानवे शुरू की गई। राज्य कौन से थे? जयपुर के साथ है पड़ोसी राज्य, पड़ोसी जिला है। टोंक जिले से टोडा राय सिंह से निकाली गई। चौहत्तर मीटर लंबा बताया, पाँच सौ चौहत्तर, उनचालीस दशमलव पाँच मीटर ऊँचा बताया गया है। दाएँ बाएँ किनारे पर दो नहरें निकाली गई हैं। सवाई माधोपुर में सिंचाई है, जयपुर और केकड़ी सरवाड़ वगैरह में पेयजल आपूर्ति बताई है। टोंक के दो सौ छप्पन गाँवों में क्या बताई गई है? सिंचाई योजना बताई गई है। राजस्थान की अन्य परियोजनाओं में अगर हम ध्यान दें तो इन परियोजनाओं में राजस्थान नहर में एक इंदिरा गांधी नहर का प्रमुख योगदान आता है, जो विश्व की लंबी नहरों में इसका नाम है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना। लास्ट में इसको डिस्कस कर लेते हैं, फिर इसका एक पार्ट और देखेंगे, वो अगले वीडियो में तैयार करेंगे उसको।
तो राजस्थान के संदर्भ में आपको मैं पहले जानकारी दे सकता हूँ कि राजस्थान कैसा है, थार मरुस्थल है, इकसठ प्रतिशत भाग बताया गया मरुस्थल ये है। थार मरुस्थल बड़ा फ़ेमस है। तो खासकर यहाँ पर एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी आप देख रहे हैं थार मरुस्थल के पकड़े, उसमें क्या पाकिस्तान है। और ये जो योजना है जिसको राजस्थान नहर, पुराना नाम 1927 में इसका गंग नहर था, बीकानेर रियासत थी, वहाँ के महाराज गंगा सिंह थे और उनके इंजीनियर थे कुंवर सेन। कुंवर सेन के नेतृत्व में इस योजना को तैयार किया गया और ये वाकई में विश्व में उस समय 1927 में किसी ने सोचा नहीं था कि इस तरीके की नहर का शुरुआत हो रही है जो विश्व में एक विख्यात हो जाएगी। और उन्नीस सौ चौरासी में फिर इंदिरा गांधी जी के नाम पर इसको इंदिरा गांधी नहर के रूप में जाना गया। चलिए नजर डालते हैं इस पे। यह नहर भारत की ही नहीं, विश्व के एशिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित नहरों में इसका नाम है। कुल लंबाई 649 किलोमीटर है, जिसमें से 169 किलोमीटर पंजाब में है, 14 किलोमीटर हरियाणा में और शेष राजस्थान में। तो दोनों को जोड़ लो, 169 प्लस 14 कितना हो गया, ये आपका हो गया 183। 183 को आप 649 से माइनस कर दें तो 426 किलोमीटर ये राजस्थान में है। तो मोटे मोटे रूप से जान लो कि राजस्थान में 426 किलोमीटर सबसे ज़्यादा क्षेत्र में फैली हुई है ये। तो तीन इसमें राज्य हो गए, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान हो गए, तीन राज्यों की हो गई है। तो राजस्थान के नौ जिले हैं, उनतीस कस्बे हैं, चार सौ तीन हजार चार सौ इकसठ गाँव हैं। आपूर्ति होती है। इस नहर को दो चरणों में पूर्ण किया गया, जो क्रमशः राजस्थान फीडर मुख्य नहर है। राजस्थान फीडर, फीडर मतलब फीडिंग करने के लिए आगे भेजना है पानी को, उसको भेजने के लिए। आरंभिक स्थिति में कहाँ से शुरुआत हुई ध्यान रख लो उसको, मसीतावली और मुख्य नहर मसीतावली से मोहनगढ़ के अंतिम भाग तक है, जो कि क्रमशः 204 किलोमीटर और 445 किलोमीटर। तो मसीतावाली वाली 204 किलोमीटर और बाकी दूसरी मोहनगढ़ वाली 445 किलोमीटर है। इस नहर के द्वारा थार के मरुस्थल में सिंचित क्षेत्र विकसित करना ये मुख्य उद्देश्य था। लिफ्ट नहरें बनाना, अंतर्राष्ट्रीय सीमा थार पश्चिमी भाग पर नौ शाखाएँ शाखाएँ ढाल के अनुरूप व पूर्व की ओर ऊंचाई अधिक होने के कारण जल को ऊपर उठाना, ये प्रमुख बात है इसमें। अगले पेज पे देखते हैं, पेज नंबर 111 पे आप देखें तो पूर्व की ओर छोटी नहरें, जिसमें लिफ्ट नहरें कहा जाता है, जो छोटी नहरें निकल गई उन्हें क्या कहा जाता है, लिफ्ट नहरें। इन लिफ्ट नहरों के माध्यम से विभिन्न कस्बों और शहरों को पेयजल आपूर्ति कराना है। लिफ्ट नहरों की कुल संख्या कितनी है, सात है। ये मोटे मोटे दो चार आंकड़े आपको याद रखने हैं, बाकी इस पे कोई इतना डिटेल पूछा नहीं जाता है। लंबाई चौड़ाई याद कर लो, तीन राज्यों की नहरें हैं ये, तीन राज्यों के संयुक्त है।
सात इससे लिफ्ट नहरें निकाली गई हैं। इस नहर के माध्यम से लाखों हेक्टेयर भूमि को सिंचित किया जाता है। अब ये परियोजना को बाड़मेर के गडरा रोड तक बढ़ा दिया गया है। बाकी और नए आंकड़ों के अनुसार झुंझुनू और सीकर तक भी पानी इसका मुहैया करवा दिया गया है। पेयजल के रूप में नलकूपों से प्राप्त हो रहा है ये, ठीक है, झुंझुनू और सीकर में भी आ गया। अब प्रमुख परियोजनाओं में छोटे छोटे रूप में इन छोटी परियोजनाएं हैं जिनके बारे में दो तीन चीजें याद रखनी है आप। तो एक तो कहाँ कहाँ किस जिले के लिए है, कौन से क्षेत्र को हो रहा है, इसकी लंबाई क्या है और इसका काम क्या है, इसको याद रखेंगे। सबसे पहले शुरुआत कर रहे हैं जाखम परियोजना। कौन सी नदी पर है? जाखम नदी पर। जिस परियोजना का नाम होगा वो किसी नदी के ऊपर ही उसका नाम होगा। जाखम परियोजना जाखम नदी पर है। कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ जिले, उदयपुर और प्रतापगढ़ के आदिवासी क्षेत्रों के लिए। पहले भी अपन ने एक आदिवासी परियोजना का नाम पढ़ा था, बहुउद्देश्य में माही बजाज सागर का नाम पढ़ा था। शाबाश। अनंतपुर के जाखम में है। अनंतपुरा के जाखम में बांध बनाया गया जो तेरह किलोमीटर दूर नागरिया गांव में पिकअप नहर प्रणाली का काम, पिकअप मतलब पानी को आगे ले जाएगा, बैराज का मैंने बताया था नहर प्रणाली में काम में आता है। सोम अम्बा कमला परियोजना, सोम नदी कहाँ की? बांगड़ क्षेत्र की है, सिंचित क्षेत्र है। कमला अम्बा गांव में बांध का निर्माण किया गया जिसमें डूंगरपुर जिले, आसपुर, उदयपुर के सलूम्बर तहसील में गांव को सिंचाई परियोजना मुहैया करवाई जाती है। तो सोम कहाँ? बांगड़ की नदी है। बांगड़ की परियोजना भी पूछा जा सकता है, सोम अम्बा कमला परियोजना। कमला अम्बला गांव में बांध निर्माण करवाया गया। कहाँ है? डूंगरपुर जिले के आसलपुर, उदयपुर के सलूम्बर तहसील में सिंचाई करवाई जाती है। क्लियर। मेजा बांध कहाँ पर है भाई? भीलवाड़ा, याद रखना, मेजा बांध भीलवाड़ा, भीलवाड़ा का मांडलगढ़ तहसील। गांव मेजा, नदी कोठारी, नदी कोठारी, कौन सा जिला? भीलवाड़ा, तहसील मांडलगढ़, गांव मेजा, तो बांध का नाम मेजा। बांध में मत्स्य पालन नहर परियोजना इसका कार्य है। अगला है सिद्धमुख परियोजना। सिद्धमुख परियोजना रावी और व्यास नदी के अतिरिक्त जल का उपयोग गंगा गंगानगर, हनुमानगढ़, नोहर, भादरा, चूरू की तारानगर व राजगढ़ तहसील में तैंतीस हजार हेक्टेयर भूमि को सिंचित करने के लक्ष्य से यह योजना बनाई गई। कौन सी है? सिद्धमुख, ठीक है, कौन सा है? रावी ब्यास के अतिरिक्त उपयोग गंगानगर, हनुमानगढ़, नोहरा व भादरा, चूरू जिले, राजगढ़, तैतीस हेक्टेयर क्षेत्र को सिद्धमुख नहर, याद रखना, गंगानगर, हनुमानगढ़ की, ठीक है। फिर नर्मदा परियोजना, सरदार सरोवर बांध बताया था अभी, जो गुजरात है, राजस्थान का है, तो वहाँ सरदार सरोवर बांध है, बाड़मेर, जालोर के, जालोर के बाद गुजरात आ जाता है, ठीक है, बॉर्डर पे इलाका है। जवाई बांध है, पश्चिमी राजस्थान में लूणी की सहायक नदी जवाई है। लूणी की सहायक नदी कौन सी है? जवाई है। पर एरनपुरा पाली में एक बांध बनाया गया। जवाई बांध कहाँ है? पाली में, याद रखोगे, पश्चिमी राजस्थान की प्रमुख नदी।
लूणी है, उसकी सहायक नदी है जवाई, और यहाँ बाँध बनाया गया जवाई बाँध। जवाई नदी पर जवाई बाँध कहाँ पर? पाली के अंदर याद रखेंगे। एक सौ छिहत्तर किलोमीटर लंबी नहर निकाली गई जो पाली व जालोर में सिंचाई का काम करती है। पांचरा बाँध है, इसको याद रखेंगे। करौली में गुड़ला गाँव के समीप पाँच नदियों, पांच ना पाँच नदियों, कितनी नदियों पे? पाँच नदियों। नदियों का नाम याद रखना, अच्छा सवाल बनता है इससे। बरखेड़ा, भद्रावती, माची, बरखेड़ा, भद्रा, माची, बेसावट, अटा। बरखेड़ा, भद्रावती, माची, बसेवट, अटा के संगम पर मिट्टी का बाँध है। ये बहुत अच्छा सवाल बनता है। भारत का, राजस्थान का एकमात्र मिट्टी का बना बाँध, भारत का एकमात्र मिट्टी का बना बाँध पांचना। पाँच नदियाँ, बरखेड़ा, भद्रा, माची, अटा, बेसावट, <clears throat> जिससे टोडा भीम, हिंडोन, गंगानगर, गंगापुर के गांवों में सिंचित किया जाता है। कौन सा जिला? करौली जिला याद रखना। करौली का पाँच नदी, बरखेड़ा, भद्रा, माची, बसेवाट, अट्टा, पांचरा बाँध, मिट्टी से बना बाँध है। उपयोग परियोजनाओं के अलावा करीबन लगभग चालीस लघु परियोजनाएँ और हैं राजस्थान में जो क्रियाशील हैं, जिनको अगले आपके सिलेबस में नहीं है, बाकी कंपटीशन में उसके अनुसार तैयार करेंगे। सो होप करते हैं ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इसको, लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। पार्ट दो में हम जल संरक्षण और इससे संबंधित प्राचीन बावड़ियाँ, इनका योगदान कैसे है, क्या है, कैसे पारंपरिक तरीके हैं, उनके बारे में भी अध्ययन करेंगे। और आखिरी में जो दिए गए प्रश्नों का भी, जो आपकी प्रश्नावली दी गई है उस एक्सरसाइज को भी पूरा करेंगे। सो इसी के साथ जय हिंद, नमस्कार, फिर मिलेंगे।